अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे बावन अरबी शब्द हिंदी से। शुरू करते हैं। जी हाँ, क्या है, इसको हम बोलते हैं हिंदी में, तो इसको बोलेंगे अरबी में नाम आईवा ए ए, यानी क्या है। अरबी में जब आपको कोई भी आवाज मारेगा तो आपको ये बोलना है नाम आईवा ए, यानी क्या है, हाँ क्या है, क्यों, किस लिए, किस लिए, क्यों, इसको बोलेंगे लेस, लेस। लिमाजा, लिमाजा यानी क्यों, किस लिए। सीधा बोलो, सीधा बोलने को बोलेंगे कलाम सीधा, कलाम सीधा यानी सीधा बोलो, साफ बोलो। इधर उधर की बात ना करो, बात ना काटो, इसको बोलेंगे लाए कलाम मिन्नी मिन्नी, लाए कलाम मिन्नी मिन्नी यानी इधर उधर की बात ना करो, सीधा बोलो। डिस्काउंट, जब हम कोई सामान खरीदते हैं तो हमें डिस्काउंट चाहिए या बोलना है तो उसको कहेंगे खसम, खसम यानी डिस्काउंट। कंजूस, इसको बोलते हैं अरबी में बखील, बखील यानी कंजूस, कहते हैं ना हिंदी में मक्खी चूस। महंगा, इसको बोलेंगे गाली, गाली, गाली यानी महंगा, ये महंगा है। हादा गाली, ये बहुत महंगा है। हादा गाली कतीर, हादा गाली कतीर यानी ये बहुत महंगा है। रस्सी, रस्सी को बोलते हैं अरबी में हाबिल, हाबिल, हाबिल यानी रस्सी। धागा, जो कपड़ा सिलने वाला धागा होता है, इसको बोलेंगे अरबी में खैत, खैत यानी धागा। बांधना, बांधने को बोलेंगे अरबुत, अरबुत यानी इसको बांधो या बांधना। खोलना, खोलने को बोलेंगे फिक्की, फिक्की या फिर इफ्ता, इफ्ता यानी खोलो।
तोड़ना, बोलते हैं ना इसको तोड़ दो, तोड़ने को बोलेंगे कसर। कसर, कसर यानी तोड़ना या टूटा हुआ या टूट जाना। सामान रखो, इसको बोलेंगे हत्ती अगरात। हत्ती अगरात यानी सामान रखो। बदलना, किसी को बदलना है किसी सामान को तो बोलेंगे बदल। बदल यानी बदलना। दूसरा, दूसरा को बोलेंगे तानी। तानी यानी दूसरा। दूसरा, दूसरा दो अलग अलग होते हैं, इसको बोलेंगे गैर। गैर हम बोलते हैं ना हिंदी में, अरे ये दूसरा है, ये दूसरा है, इसको बोलेंगे हादा गैर। हादा गैर यानी ये दूसरा है, ये दूसरा है। मैं साथ में जाऊंगा या मैं साथ में चलूंगा, इसको बोलेंगे अरबी में अना रोह माक। अना रोह माक यानी मैं साथ में चलूंगा। इसको छुपाना है, इसको बोलेंगे अरबी में हादा खस्सी। हादा खस्सी, हादा खस्सी यानी इसको छुपाना है। इसको ढूंढो, इसको बोलेंगे अरबी में दौवर हादा। दौवर हादा यानी इसको ढूंढो। जैसे अरबी आपको फोटो दिखाता है और बोलता है इसको ढूंढो, तो बोलेगा दौवर हादा। मैंने थोड़ा पहले सुना, इसको बोलेंगे अरबी में आना इस्मा गबल सोया। आना इस्मा गबल सोया यानी मैंने थोड़ा पहले सुना। उसको पुलिस ने पकड़ लिया, इसको बोलेंगे अरबी में सुरता यमसिक हुआ। सुरता यमसिक हुआ यानी उसको पुलिस ने पकड़ लिया। वह जेल के अंदर है, इसको बोलेंगे अरबी में हुआ दाखिल सिजिन। हुआ दाखिल सिजिन यानी वह जेल के अंदर है। उसको पैसे दे दो, इसको बोलेंगे अति हुआ फुलूस। अति हुआ फुलूस यानी उसको पैसे दे दो। घर चलो, हम कहते हैं ना घर चलो, सीधा घर चलो, इसको बोलेंगे रोह बेत। रोह बेत यानी घर चलो, सीधा घर चलो। रोह सीधा बेत, रोह सीधा बेत यानी सीधा घर चलो। घर पहुंचा दो, जब आपको बोलना है घर पहुंचा दो, इसको बोलेंगे अरबी में वद्दी बेत। वद्दी बेत यानी घर पहुंचा दो।
लास्ट, ये लास्ट है, इसको बोलेंगे फी निहाया। फी निहाया यानी ये लास्ट बार है, ये आखिरी बार है। आखिरी को, लास्ट को बोलते हैं निहाया या फिर आखिर। इसका कोई हिसाब नहीं, इससे बेहिसाब होता है, बहुत ज़्यादा होता है, इसका कोई हिसाब नहीं होता है। इसको बोलेंगे अरबी में गैर हिसाबा। गैर हिसाबा यानी इसका हिसाब नहीं है या फिर इसका हिसाब नहीं हुआ है, इसको भी बोलेंगे गैर हिसाबा यानी इसका हिसाब नहीं है। मैं कल आऊँगा, मैं कल आऊँगा, इसको बोलेंगे अरबी में अना बुकरा इजी। अना बुकरा इजी यानी मैं कल आऊँगा। मैं कल आया था, मैं कल आया था, अगर ये बताना है आपको तो कहेंगे अना इजी एम्स। अना इजी एम्स यानी मैं कल आया था। एम्स यानी बीता हुआ कल, एम्स यानी बीता हुआ कल। बुकरा आने वाला कल, बुकरा आने वाला कल। यह काम मुझे नहीं चाहिए, इसको बोलेंगे अना हादा सुगुल my AB. अना हादा सुगुल my AB यानी यह काम मुझे नहीं चाहिए, ये काम मुझे नहीं करना है। पहले ये काम करता था, पहले ये काम करता था, इसको बोलेंगे गबल हादा सुगुल। गबल हादा सुगुल यानी पहले ये काम करता था। पहले मैं सब काम करता था, इसको बोलेंगे गबल कुल्लु शुगुल अना सवी। गबल कुल्लु शुगुल अना सवी यानी पहले मैं सब काम करता था, सब काम मैं करता था। अभी काम करो, अभी काम करो, इसको बोलेंगे अलहन सवी सुगुल। अलहन सवी सुगुल यानी अभी काम करो। यह काम छोड़ दो, हादा सुगुल खल्ली। हादा सुगुल खल्ली यानी यह काम छोड़ दो, ये काम रहने दो। तुम बताओ, तुम बोलो, तुम कहो, इसको बोलेंगे एंता गुल। एंता गुल या फिर एंता कलाम। एंता गुल, एंता कलाम यानी तुम बताओ, तुम बोलो।
तुमने बताया है मैं क्या करूं, हम कहते हैं ना, अरे तुमने बताया है मैं क्या करूं, इसको बोलेंगे इंता गुल अना सुनो सौवी, इंता गुल अना सुनो सौवी यानी तुमने बताया है मैं क्या करूं। सामान खरीदना है, इसको बोलेंगे इश्तरी अगरात, इश्तरी अगरात यानी सामान खरीदना है। क्या हुआ, क्या हुआ, शुनोफी, शुनोफी या फिर स्पीच, स्पीच, स्पीच यानी क्या हुआ। तुमको सामान खरीदना नहीं आता, तुमको सामान खरीदना नहीं आता, इसको बोलेंगे अरबी में इंता माय अरफ इश्तरी अगरात, इंता माय अरफ इश्तरी अगरात यानी तुमको सामान खरीदना नहीं आता। इश्तरी यानी खरीदना। घर के अंदर लाओ, जैसे कोई सामान है, कोई चीज़ है, घर के अंदर लाना है तो इसको कहेंगे अरबी में जिप बेत दाखिल, जिप बेत दाखिल, जिप बेत दाखिल यानी घर के अंदर लाओ। देखो मैं ले आया, कहते हैं ना देखो मैं लेके आ गया, इसको बोलेंगे शुफ अना जिप्ती, शुफ अना जिप्ती यानी देखो मैं ले आया। मैंने देखा या मैंने देख लिया, इसको बोलेंगे अना शुफ, अना शुफ यानी मैंने देखा, अना शुफ। तुम अच्छा काम करते हो, इसको बोलेंगे अरबी में इंता सुगुल मियाँ मियाँ, इंता सुगुल मियाँ मियाँ यानी तुम बहुत अच्छा काम करते हो। या फिर कहेंगे इंता सुगुल कोइश, इंता सुगुल कोइश यानी तुम्हारा अच्छा काम है। या फिर बोलेंगे इंता सुगुल जैन यानी तुम्हारा काम अच्छा है। इंता सुगुल मियाँ मियाँ, इंता सुगुल कोइश, इंता सुगुल जैन यानी तुम्हारा काम अच्छा है। जल्दी से जल्दी जाओ, हम कहते हैं ना जल्दी से जल्दी वहां पहुंचो, जल्दी से जल्दी जाओ, इसको बोलेंगे अरबी में रोह सुरम सुरा, रोह सुरम सुरा यानी जल्दी से जल्दी जाओ। जल्दी आओ, जल्दी आओ को बोलेंगे ताल सुरा, ताल सुरा यानी जल्दी आओ।
कितनी बार तुमने गलती किया है, कितनी बार तुमने गलती किया, इसको बोलेंगे कम मर्रा इंता गलतान। कम मर्रा यानी कितनी बार, इंता गलतान यानी तुमने गलती किया। कम मर्रा इंता गलतान यानी कितनी बार तुमने गलती किया। जैसे मान लो आपको बोलना है मुझे बात समझ में नहीं आता, इसको बोलेंगे अरबी में अना मा फहम कलाम, अना मा फहम अरबी कलाम, अना मा फहम अरबी कलाम यानी मुझे अरबी समझ में नहीं आता, मुझे समझ में नहीं आता। मैं कभी भूल जाता हूँ, मैं कभी भूल जाता हूँ, इसको बोलेंगे अना मर्रा नसीत, अना मर्रा नसीत या फिर अना मर्रा इंसा यानी मैं कभी भूल जाता हूँ। अगर आपको बोलना है कभी कभी ऐसा होता है, कभी कभी ऐसा होता है, तो इसको बोलेंगे मर्रा मर्रा चिदी, मर्रा मर्रा चिदी। मर्रा मर्रा यानी कभी कभी, चिदी यानी ऐसे, इसलिए। चिदी बहुत ज़्यादा यूज होता है, चिदी का मतलब होता है ऐसे, इसीलिए। सिर्फ तुम बोलो, जैसे दो तीन साथी होते हैं, दो तीन लोग बोलते हैं और अरबी में बोल रहा है खल्ले इंता कलाम, खल्ले इंता कलाम यानी वो बोल रहा है सिर्फ तुम बोलो, सिर्फ तुम बोलो यानी खल्ले इंता कलाम। घर क्यों नहीं धोया, घर क्यों नहीं धोया, इसको बोलेंगे अरबी में लेश मैं गसिल बेत, लेश मैं गसिल बेत यानी घर क्यों नहीं धोया। घर के जगह पे आप गाड़ी कह सकते हैं, इंता लेश मैं गसिल सैयारा यानी तुमने गाड़ी क्यों नहीं धोया। इंता लेश मैं गसिल सहन यानी तुमने बर्तन क्यों नहीं धोया। जरूरी है धोना, जरूरी है धोना, इसको बोलेंगे लाजिम गसिल, लाजिम गसिल यानी जरूरी है धोना।